नमस्कार दोस्तो सुरूची एवन की चमापका स्वागत है आज हम मनाएंगे खरबुची की बीजो का जूस यह बहुत ही आसन रेसिपी है अक्सर खरबुच को कट करनी के बाद उसके बीजो को हम फेक देते हैं लेकिन आप इस तरह से उसका जूस भी बना सकते हो तो चलिए अच्छे विडिए को स्टार्ट करते हैं यहाँ पे मिने खरबुचा लिया था उसके यह बीजह मेंने कटोरी में इन्हें निकाल लिया है निमबू लेंगे सेंधा नमक लेंगे आप यहाँ पे सिंपल नमक ले सकते हो पिसवी चिनी, आइस क्यूब सबसे पहले जो बीच है उन्हें मिकसर के जार में डाल देंगे और अच्छे से बारिक पिस लेंगे यहाँ पे मैंने इसे बारिक पिस लिया है अभी एक छन्नी रख देंगे एक पती लेके उपर और इन्हें अच्छे से छांके लेंगे मैंने इसको छां लिया है अभी हम थोड़े सा पानी उपर से डाल देंगे और इस तरह से एक बार कर लेंगे यहाँ पे बीच ऊपर रह चुके हैं इन्हें साइड में निकाल लेते हैं अभी जूस में डाल देंगे पिसुई चीनी दो तिन चमच आप अपने टेस्के सब से एड़ कर दीजए आप यहाँ पे सिंपल चीनी भी ले सकते हो सेंदा नमक डाल देंगे चोथेक चमच आप यहाँ पे सिंपल नमक ले सकते हो आइस क्यूब डालेंगे तीन चार निम्बू कर रह से एड़ कर देंगे एक देट चमच अभी हम इसमें एड़ कर देंगे एक गलास पानी इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे मैंने मटके का थंड़ा पानी आड़ कर दिया है यहाँ पे यहाँ अच्छे से मिक्स हो चुका है हमारा जूस तैयार है इसे सर्व कर लेते हैं गलास में तैयार है हमारा खरबूजी का बीजो का जूस आपने देखा कि यह बनाना कितना आसन है और इस वज़े से हमारे जो बीजे वो वेस्प भी नहीं जाएंगे आपको यह रेसीपी अच्छे लगी हो तो लैक शेर और कमेंट किजिए और प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब किजिए थैंक यू फॉर वाचिंग